रामपूर से भीजबी प्रत्याशी नंकी राम का बयान आया है पिछले चुनाव में गढधा कराये गया था उन्होंने कहा और अब सब कुस ठीक हो गया है नंकी राम 2013 में चुनाव हा रहे थे नंकी राम कमर पार्टी निने इस बार फिर नंकी राम को टिकट दिया है गढ़ा था अब आप कहें तो गढ़ा कराये गया था चलिए मैं तो कहता हूँ 65 प्लस के बजा 70 प्लस नहीं हो जाए जादर नहीं को लेकिन क्या बोलता है इस समय जनता चुनाव लग रहे हैं चलिए और इस कबर पर अवरे साथ राजच वित्रे लगातार है मरे साथ बने वे राजच अमर अगरवाल व नंकी राम से आपकी बात हुई क्या कुछ कह रहे थे वो प्रत्यासिक विरोध मतनी उनका विरोध करने के लिए कुछ कांग्रेसी यहां पर पहुंचे थे विमल राय हैं उनका समर्थन कर रहे थे उसके रब में आयते तो उनोंने यह कहा कि जो भी लोग आयते वो कांग्रेसी थे उनको पैसे दे कर यहाँ पर बुलाए गया था और ऐसा कोई उनका विरोध वहाँ पर नहीं है कांग्रेशी हैं कांग्रेशीयों की चाल थी कांग्रेशीयों की रणीती थी और वो यहाँ पर विरोध करने आये थे उनके टिकेट के हिलाफत करने आये थे और उन्होंने ये भी कहा कि आगर आप चाहें तो विलासपूर में जाकर इसका पता भी लगा सकते हैं तो उन्होंने ये कांग्रेस की साजिस कहा, उन्होंने कहा कि विलासपूर में पूरा उनके पक्ष में महौल है इस तरह की बात उन्होंने यहां पर कही उसी तरह जब हम नंकी राम कवर जो प्रत्यासी हैं भारती जन्ता पाल्टी के पूर उग्री मंत्री रह चुके हैं पिछला चुणाओ वो हार चुके थे और इस बार उनको फिर टिकेट दी है पाल्टी ने भरोसा किया चुनाओ लड़ रही है और सब कुछ ठीक है और उन्होंने अपनी जीत का भी वहां पर दावा किया है तो ये दो तरह के आमर अग्राल के बैन और नंकी राम कवर के बैन यहां पर आएं चले राजश तो इस महतपूर्ण भठक पर आप लगाता नज़र बना की रखेगा अपडेट हम आपसे लगाता लेते रहेंगे फिलाल बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरी जान का रिक ले